हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा, कुरकुरा सा, करारा सा नाश्ता, जिसके सामने आप समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। ये नाश्ता जितना ज़्यादा क्रिस्पी है, चटपटा है, उससे ज़्यादा ये हेल्दी है और आप इसे एक बार बनाकर लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं और नाश्ता बनाने के झंझट से आज़ादी पा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले। यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने दो ग्रीन चिली को इस तरह से मोटा मोटा कट करके लिया है। अगर आप बच्चों के लिए नाश्ता बना रहे हैं तो ग्रीन चिली को हटा सकते हैं, अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो। चलिए आगे का काम फटाफट शुरू करते हैं। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे एक कढ़ाई ली है। अब कढ़ाई को अच्छे से गर्म करने के बाद अब इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डाल देंगे। बस इतना ऑयल काफ़ी है। ऑयल को हमें बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक ऑयल हमारा गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें हाफ टी स्पून डाल देंगे ज़ीरा और जीरे को हम 10 से 15 सेकंड चटकने देंगे, काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो देखिए 10 से 15 सेकंड में जीरा चटक गया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन, जिसमें मैंने चार से पाँच कलियाँ लहसुन की और एक इंच के अदरक को इस तरह से मोटा मोटा कट करके डाला है। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं। तो इस तरीके से डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको भी हम दस से पंद्रह सेकंड भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अगर आप अदरक और लहसुन नहीं खाते तो इसको हटा सकते हैं। फिर इसके बाद हम अपनी दो ग्रीन चिली जो हमने कट करके रखी थी वो डाल देंगे और इसको भी हम दस से पंद्रह सेकंड कुक कर लेंगे। ये देखिए कुक हो गई है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने इस तरह से मोटा मोटा कट किया है। तो प्याज को हल्का सा मोटा मोटा कट करेंगे तो बहुत ही अच्छा लुक आएगा। और प्याज को हमें बिल्कुल भी काला नहीं करना है, बस दस से पंद्रह सेकंड इसको भून लेंगे। हल्का सा प्याज का कच्चापन निकल जाए, बस इतना ही करना है। इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं तो कलर भी अच्छा नहीं आएगा और लुक भी अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए प्याज हमारी हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे आइए आपको बताते हैं। अगर आपके पास वो ना हो तो आप क्या डाल सकते हैं उसका भी हम सजेशन देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने पत्ता गोभी ली है, जिसको मैंने इस तरह से लंबा लंबा कट किया है। अगर आपके पास पत्ता गोभी ना हो तो आप इसकी जगह पे फूल गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसको हटा भी सकते हैं, लेकिन पत्ता गोभी डालेंगे तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा और लुक बहुत प्यारा आएगा। तो दस से पंद्रह सेकंड हम इसको इस तरीके से भून लेंगे। एक कटोरी था पत्ता गोभी हमारा, बस ज़्यादा नहीं डालना है। यहाँ पे देखिए पत्ता गोभी को हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, हल्का सा भून लेना है। फिर इसके बाद हम इसके अंदर क्या डालेंगे, गाजर। तो वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं, तो इस तरीके से हमको नाश्ते में ही खिला सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की गाजर को ग्रेट करके लिया है। आप चाहे तो इसको छोटे छोटे पीस करके भी ले सकते हैं।
तो आपके पास जो वेजिटेबल हो आप ऐड कर लेना, जो ना हो उसको हटा भी सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च। तो बच्चे बहुत ज़्यादा खेलते कूदते हैं तो उनको कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो इसलिए हम इसमें शिमला मिर्च डाल रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च को इस तरह से मोटा मोटा कट करके लिया है और शिमला मिर्च को कुक होने में बहुत ही कम टाइम लगता है, इसीलिए हम इसको फटाफट 10 से 15 सेकंड भूनेंगे, इसको कुक नहीं होने देंगे। तो हल्का सा क्रिस्प होना चाहिए हमारी सब्जी में, जिससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे देखिए 10 से 15 सेकंड मैंने इसको भून लिया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर, जो इस नाश्ते को जूसी बनाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है जो लाल था, जिसके ना मैंने बीज निकाले हैं और ना ही मैंने इसका जूस निकाला है। तो लाल टमाटर लेंगे तो बहुत ही अच्छा लुक आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। और अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि जो हमारी वेजिटेबल है वो हल्की सी नमकीन हो जाए, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसको हम 10 से 15 सेकंड भूनेंगे वापस से। और फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बच्चों का फेवरेट आलू। दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने बॉईल करने के बाद ठंडा कर लिया था और ठंडा करने के बाद इस तरीके से ग्रेट कर लिया। आप चाहें तो मैश भी कर सकते हैं। वेट नहीं, आलू हमारा 100 ग्राम था। अगर संख्या में बताऊँ तो दो बड़े बड़े आलू थे, अगर आपके छोटे तो आपको चार आलू लग जाएँगे। तो बच्चों को आलू बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो इसलिए मैं इस रेसिपी में आलू डाल रही हूँ। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो आप इसको हटा भी सकते हैं, खाली वेजिटेबल के साथ बना सकते हैं, या फिर आप इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम 10 से 15 सेकंड वापस से भूनेंगे ताकि आलू की जितना भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और आलू जब भूनेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। तो लो फ्लेम पे हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए 10 से 15 सेकंड भून लेना है। ये देखिए अच्छे से भून लिया है। फिर इसके बाद हम कुछ मसाले ऐड करेंगे जो बेसिक मसाले हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ चौथाई चम्मच डालना है। अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो पीलेपन की जगह पे लालपन आ जाता है, जो अच्छा नहीं लगता है। फिर थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, क्योंकि हमने हरी वाली भी डाली है। अब इसको चटपटा बनाने के इसमें हाफ टी स्पून डालेंगे चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गर्म मसाला, जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और अब इसमें हम आधा नींबू का रस डालेंगे, तो इससे बहुत ज़्यादा चटपटा बनेगा। तो मैंने इसमें चाट मसाला डाला है, इसीलिए मैंने इसके अंदर नमक कम डाला है। और अब हम सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन निकल जाए। और अब इसके बाद हम इसमें लास्ट में डालेंगे हरा धनिया ढेर सारा, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट और लुक दोनों आएगा। तो यहाँ पे देखिए हरा धनिया को अच्छे से वॉश करने के बाद फ़ैन के नीचे रख दिया था। जब बिल्कुल ड्राई हो गया तब मैंने इस तरीके से डाला है। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो आप पुदीने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो इस तरीके से हमें स्टफिंग को चख लेना है। बनाने के बाद अगर आपको कुछ भी कम ज़्यादा लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। तो मैंने चख लिया, बिल्कुल परफेक्ट है, मज़ेदार है, चटकारेदार है। और अब इसे हम ठंडा होने के लिए रखेंगे और दूसरा काम करेंगे तब तक जब तक ये ठंडा होगा।
तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए एक पैन लिया है। पैन को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब पैन गर्म हो जाएगा तब इसमें एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे, बस इतना काफ़ी है। ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे क्या, आइए आपको बताते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे कलौंजी, जिसको मगरैल भी बोलते हैं, कई जगह पे काला जीरा भी बोलते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे जीरा भी डाल सकते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलना। तो इसको डालने से लुक बहुत प्यारा आएगा। हाफ टी स्पून डालना है, फिर हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, जिसमें बिल्कुल ही पानी नहीं होना चाहिए। तो हरा धनिया को 10 से 15 सेकंड मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद फ़ैन के नीचे रख दिया था और जब वो बिल्कुल ड्राई हो गई तब इस तरह से कट करके डाला। तो इस तरीके से डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा, लुक भी आएगा और ये बिल्कुल भी पानी में ख़राब नहीं होगी। और अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटा कप पानी या छोटा गिलास। और अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक। तो हमें ख्याल ये रखना है कि हमारा जो मसाले वाला आलू था उसके अंदर नमक है, तो हमें इसमें नमक बैलेंस के साथ डालना है। तो यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून नमक डाला है और इसको चला देंगे और इसको एक उबाल आने का वेट करेंगे। तो चलिए एक उबाल आ जाएगा तब आगे काम करेंगे। तो फ्रेंड देखिए एक उबाल आ चुका है। अब गैस के फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसके अंदर क्या डालेंगे आइए आपको बताते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा कप चावल का आटा। तो ये मैंने घर में तैयार किया। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। आप इसको मार्केट से भी ले सकते हैं, बहुत ही आसानी से मिल जाता है ये। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसकी जगह पे सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चावल के आटे से ये पूरे महीने ख़राब नहीं होती है और बहुत ही कुरकुरी बनती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमें थोड़ा थोड़ा डालना है और मिक्स करना है। एक साथ डालेंगे तो गुठलियाँ भी पड़ जाएंगी और अच्छे से कुक नहीं होगा। और गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है और जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा फैला हुआ ताकि आपको चलाने में कोई दिक्कत ना हो और भारी लेना। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम अच्छे से डालकर मिक्स करते जाएंगे और अब हम पूरा डाल देंगे। और यहाँ पे हमें इसको तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये बिल्कुल गूंदे हुए आटे के फॉर्म में नहीं आ जाता और इसमें एक बिल्कुल अच्छे से बाइंडिंग नहीं आ जाती है। तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ एक छोटी गिलास डालनी है या फिर आप एक छोटा कप भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स करते हुए इस तरह से पका लेंगे। और अभी मैं आपको बताऊंगी कि आप इसे कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका ये आटा कुक हुआ है या नहीं हुआ है, उसको चेक करने का तरीका भी मैं बताऊंगी। तो जो छोटी-छोटी सी बातें बताते हैं उसका ख्याल रखेंगे तो रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी और आपके टाइम की बचत होगी और मेहनत भी आपकी रंग लेके आएगी। तो वीडियो को बिना काटे हुए देखा कीजिए, उससे आप ही का फ़ायदा है। तो देखिए इस तरीके से सारा पानी बिल्कुल अच्छे से सूख गया है। अब मैं आपको बताऊंगी आपको इसको चेक कैसे करना है। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से इसमें इस तरीके से बाइंडिंग आ गई है। अब हम थोड़ा सा मिश्रण लेंगे, काफ़ी जला है, केयरफुली, और इस तरीके से हम इसको गोला बनाकर देखेंगे। जब ये गोला बनना है और इसमें बिल्कुल भी क्रैक नहीं आ रहे हैं तो समझिए आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से हो गया है। तो देखिए आटे में बिल्कुल भी, यानी गोले में बिल्कुल भी क्रैक नहीं है, बिल्कुल अच्छे से स्मूथ बना है, यानी ये हो गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। जो इसमें भाप होगी उसी से ये कुक हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको चाहे तो कवर कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं। तो 10 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे, हल्का सा नॉर्मल हो जाएगा, तब ये छूने लायक रचेगा, तब हम इसका नाश्ता बनाएंगे।
तो फ्रेंड देखिए पाँच मिनट हो चुका है, आटा हमारा इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छू पा रहे हैं। हल्का सा गुनगुना है, बहुत ज़्यादा ठंडा मत करना, नहीं तो आप इस रेसिपी को बना नहीं पाएंगे, बहुत ज़्यादा बिखरेगी क्योंकि ये चावल का आटा है। तो हल्का सा गुनगुना होगा तभी हम इसके साथ काम करेंगे। इतना गुनगुना होना चाहिए कि हम इसे छू पाएँ, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और अब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून नींबू का रस, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब हम क्या करेंगे, इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, आप घी और बटर भी लगा सकते हैं। तो धनिया का पत्ता चला गया, इसको हम साइड में कर देंगे और इस तरीके से हथेलियों को ग्रीस कर लेंगे और अब इसको हम मस लेंगे। तो ऑयल लगाने से क्या होगा, ये बिल्कुल भी चिकनेगा नहीं, सॉरी चिपकेगा नहीं और इसमें एक चिकनापन भी आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हमें दोनों हाथों से इसको बारी बारी से मसलना है, इस तरीके से। और ये देखिए जब हम मसल रहे हैं तो बिल्कुल अच्छे से चिकना हो रहा है और गूंदे हुए आटे के फॉर्म में आ गया है। तो हल्का सा जब गुनगुना होगा तभी आपको ये काम करना है। तो जो राय बता रहे हैं, यानी जो टिप दे रहे हैं, उसे ज़रूर फॉलो करना, उससे आपका रिजल्ट काफ़ी अच्छा होगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हो गया है। अब इसको हम बनाना शुरू करेंगे। तो चलिए हाथों को वॉश कर लेते हैं, फिर इसको फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से इसको लूँगी, जैसे हम रोटी का लोई बनाते हैं उस तरीके से हम इसको लोई बनाएंगे, इस तरीके से हल्का हल्का सा प्रेशर देते हुए। और अब हम क्या करेंगे, इसको चिकना कर लेंगे और यहाँ पे हम इस तरीके से ऑयल लगा देंगे अच्छे से और इसके ऊपर रख के इस तरीके से फ्लैट करेंगे। तो ये चावल का आटा है तो इस तरीके से इसमें बिखरावपन होगा, लेकिन इसको हम बहुत ही प्यारा सा शेप देंगे, उसकी चिंता मत करना। अब हम क्या करेंगे, बेलन पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये चिपके ना। और अब इसको हम बेलेंगे और हमें इसको हल्का सा मोटा बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से इसको मैंने बेल लिया है। इसको मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है, इस तरीके से मोटा रखा है, ये देख लीजिए। और अब हम क्या करेंगे, इसको शेप देने के लिए कटोरी का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो गिलास भी ले सकते हैं। और इस तरीके से हम इसको गोल कट कर लेंगे, ये देखिए। और जो एक्स्ट्रा बचा है उसको हम निकाल कर फिर से बेल लेंगे। ये देखिए कितना ज़रा सुंदर सा हो गया है। और नीचे आप जब ऑयल लगाएंगे तो ये बिल्कुल आसानी से छोड़ देगा। ये देखिए इसको मैंने इतना मोटा रखा है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखा है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखा है और कितना प्यारा सा शेप आ गया है। तो चलिए एक और बेल लेते हैं, फिर इसको हम बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन देंगे।
तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने दोनों बना लिया है। अब यहाँ पे जो हमारी स्टफिंग थी बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो चुकी है, चटपटी वाली। अब इसका एक चम्मच हम इसके बीचों बीच में रखेंगे। तो यहाँ पे आपको एक बात का ख्याल रखना है कि स्टफिंग को आपको बिल्कुल बीचों बीच में रखना है, किनारों को टच नहीं करना है स्टफिंग को। अगर किनारों पर स्टफिंग लग जाएगा तो जब आप इसको बंद करेंगे तो ये बंद नहीं होगा और ये बाहर निकल जाएगा। तो पहले तो हमें क्या करना है, इस तरीके से इसको हल्का हल्का सा दबाकर इस तरह से बंद करना है। तो पानी वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आराम से बंद हो जाता है। और फिर इसको आप करीब ले आइए और इस तरीके से प्रेशर देते हुए घुमाते हुए अच्छे से चिपका लीजिए। ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके से बन गया है। बस आपको ख्याल वही रखना है जो मैंने आपको बताया था कि स्टफिंग को किनारों पर बिल्कुल भी टच नहीं करना है, बीचों बीच में फील करना है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे एक सुंदर सा डिज़ाइन, जिसके लिए हम इस तरह से चम्मच ले लेंगे और इस तरीके से हम इसके ऊपर डिज़ाइन डालेंगे। बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन, जिस तरीके से मैं डाली हूँ उसी तरीके से आपको भी डालना है। करीब से दिखा रहे हैं, ये देखिए इस तरह से घुमाते हुए इसको हम कट लगाएंगे। बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनेगा जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा खाने के लिए। ये देखिए कितना ज़रा सुंदर सा बन गया है। और अब हम क्या करेंगे, इसी तरीके से बाकी बना लेंगे, फिर आपसे मिलते हैं। तो चलिए बना लेते हैं फटाफट। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है, बाकी मैं बाद में बनाऊंगी। आप इस तरह से बना के इसे हवाबंद डिब्बे में भर के फ्रिज में लगा सकते हैं। जब आपका मन हो आप निकाल के बना सकते हैं और बना के रख देंगे तो पूरे महीने की फुर्सत। तो चलिए चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आगे है गैस की तरफ। यहाँ पर देखिए मैंने पैन लिया है, इसमें मैंने तेल लिया है। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे कम तेल में बनाऊंगी। तो तेल को हमें बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक तेल गर्म नहीं होगा हमें इसके अंदर नहीं डालना है। और यहाँ पे आपको ख्याल रखना है गैस का जो फ्लेम होना चाहिए वो मीडियम होना चाहिए, यानी मीडियम फ्लेम पे आपको तेल गर्म करना है। और यहाँ पे इस तरीके से आपको चेक करना है, हथेली को ऊपर रखना है। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही है तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब हमारा तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम कैसे डालेंगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ये जो डिज़ाइन वाला हिस्सा होता है इसको हमें ऊपर की तरफ रखना है और ये वाला जो भाग होता है इसको नीचे की तरफ रखना है। ये देखिए इससे क्या होगा, डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से क्लियर नज़र आएगी। अगर आप इसको ऐसे डाल देते तो डिज़ाइन आपकी ख़राब हो जाएगी, तो इसीलिए आपको इस तरीके से डालना है। अगर आपका पैन छोटा है तो आप एक बार में सिर्फ दो बनाना, अगर बड़ा है तो आप तीन बना सकते हैं। और डालते ही तुरंत इसको चलाने की गलती नहीं करना है। इसको आपको दो से तीन मिनट तक पकने देना है मीडियम फ्लेम पर, और दो से तीन मिनट के बाद हम इसको टर्न करेंगे। और गैस का फ्लेम हमें हाई नहीं रखना है। अगर आप हाई रखेंगे तो ये बहुत ही जल्दी कलर पकड़ लेगा और अंदर से कच्चा रहेगा। अगर लो रहेंगे तो ये फट जाएगा और ऑयली बनेगा, तो इसीलिए इसे मीडियम फ्लेम पे बनाना है। तो जो छोटी छोटी सी बातें बताते हैं उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, उससे आपकी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। तो चलिए इसको दो मिनट के बाद हम चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए एक साइड से और कलर आ गया है। अब इसको हम टर्न कर देंगे। तो इस तरीके से चिमटे का सहारा लीजिए और इसको आसानी से इस तरीके से टर्न कर दीजिए। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया है। और इस तरीके से हम फटाफट दूसरे साइड भी इसको दो मिनट पकाएंगे। तो टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं।
तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए, चलिए इसको देख लेते हैं पलट के। तो यहाँ पे देख लीजिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है, बिल्कुल अच्छे से मैंने इसको गोल्डन किया है, लाइट सा गोल्डन, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। और अब इसको हम निकाल लेंगे। यहाँ पे ख्याल ये रखना है कि इसे हमें मीडियम फ्लेम पे ही बनाना है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है। और ये देखिए अब हमारा जो बाकी बचा हुआ था उसको भी हम बना लेते हैं, फिर आपसे इसको फाइनल रिजल्ट को शेयर करेंगे। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। इस तरीके से देखिए हथेलियों पे मल रहे हैं तो बिल्कुल भी हथेलियों पे ऑयल नज़र नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है, अंदर से क्रिस्पी है। और स्टफिंग देखिए कितने बराबर से फिल है। और इसे मैंने सर्व किया है ये होममेड केचप के साथ। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए टमाटो केचप की तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। आप इसे मोमोज चटनी के साथ, चाय के साथ या फिर इस तरह से केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और आप इस रेसिपी को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं अगर आपने मेरी टिप एंड ट्रिक को फॉलो करके इस रेसिपी को बनाया तो। तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा, मैं जा रही हूँ इंजॉय करने। आप इसे बनाइए, बच्चों के टिफिन बॉक्स में देंगे तो बच्चे पूरा टिफिन बॉक्स फिनिश करके आएंगे और पति को लंच बॉक्स भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपने हमारे चैनल पर मेंबरशिप नहीं ली है तो प्लीज़ ज़रूर लेना, बहुत इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Love you all, bye and take care.